यहाँ पर सेटिंग्स में अगर मैं क्लिक करता हूँ तो कंट्रोल्स में हमें ऑप्शन मिल जाता है एमपी मोड और बीआर मोड के लिए अलग अलग सिंपल मोड और एडवांस मोड। तो यहाँ पर सिंपल का मतलब मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर आपको कोई भी फायर बटन नहीं देखने को मिलेगी। जैसे ही आप एनिमी के ऊपर एम करेंगे ऑटोमेटिकली फायर होने लगेगा। अगर यहाँ पर हम एडवांस मोड पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर तीन ऑप्शन मिल जाते हैं, one tap, ADS, hip fire, custom. तो इन सब का क्या यूज है, चलिए देखते हैं। अगर मैं वन टैप ADS में क्लिक करता हूँ तो यहाँ पे राइट साइड में जो फायर बटन होती है इस पर मैं क्लिक करूँगा तो यहाँ पे ऑटोमेटिकली स्कोप ओपन होगा और फायर भी होने लगेगा। मतलब यहाँ पे मुझे दो बटन पर क्लिक करने की ज़रूरत नहीं है स्कोप ऑन करने के लिए और फायर करने के लिए। अब मैं HIP Fire पर क्लिक करता हूँ तो राइट साइड में जो फायर बटन होती है उससे मैं सिर्फ फायर कर पाऊँगा। स्कोप ओपन करना है तो मुझे स्कोप वाली बटन यूज़ करनी पड़ेगी, मतलब मुझे दो बटनों का यूज़ करना पड़ेगा स्कोप ऑन करने के लिए और फायर करने के लिए। अब आता है कस्टम। कस्टम में जैसे मान लीजिए असल्ट राइफल है, एसएमजी है, पिस्टल है, शॉर्ट गन है, लाइट मशीन गन है, इन सभी गन्स के लिए आप मैनुअली सिलेक्ट कर सकते हैं ADS या फिर HIP Fire. तो यहाँ पर स्नाइपर राइफल के लिए जैसे मैंने हिप कर दिया, ठीक है। अब यहाँ पर मेरे पास बाकी जितनी भी गन है उसके लिए तो ADS वर्क करेगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं राइट साइड में जो फायर बटन है उस पर क्लिक कर रहा हूँ मैं तो स्कोप ऑन हो रहा है और फायर हो रहा है। लेकिन यहाँ पर अगर मैं उठा लेता हूँ स्नाइपर तो यहाँ पर देखो मुझे अलग से स्कोप बटन यूज़ करनी पड़ेगी स्कोप ऑन करने के लिए, और ये जो फायर बटन है इससे सिर्फ फायर होगी स्नाइपर। तो इस तरह से आप मैनुअली अलग-अलग कैटेगरी की गन्स के लिए आप कस्टमाइज कर सकते हैं अगर करना चाहते हैं तो। तो आज के इस वीडियो में मुझे यही बताना था। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें। ऐसे ही और वीडियो देखना चाहते हैं सीओडी और पबजी से रिलेटेड तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा।